बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्यारे बच्चों, खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपकी टीचर आमना अमाद। जैसा कि आप जानते हैं, हम बाब नंबर पाँच पढ़ रहे हैं, मुसलमान जनूबी एशिया में 1526 ईस्वी से अठारह सौ सत्तावन ईस्वी तक। मुगलिया सल्तनत के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ रहे हैं। सो आज का सबक पढ़ने के बाद बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि तज्जिया कर सकें कि अकबर को अजीम मुग़ल बादशाह क्यों समझा जाता है। अकबर के दौरे हुकूमत के बारे में आज हमने पढ़ना है और उसकी अहम जो उसने अहम इकदामात किए, जो उसकी अहम खिदमात थी अपने दौरे हुकूमत में, उसके बारे में हमने पढ़ना है और देखना है किस तरह से उसने अपनी हुकूमत को, अपनी सल्तनत को वसअत दी थी और उसको अजीम बादशाह जो था वो क्यों कहा जाता था। लेक्चर नंबर चार है आज का, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर के बारे में, उसके दौरे हुकूमत के बारे में हमने पढ़ना है। सबक का आगाज करते हैं सरगर्मी के साथ। ये एक नक्शा है जो आपको स्क्रीन में नजर आ रहा है। ये जो बाबर था, ज़हीरुद्दीन बाबर, उसके दौरे हुकूमत का नक्शा है कि उसने अपने दौरे हुकूमत में किस तरह से अपनी हुकूमत को वसअत दी थी और अपनी हुकूमत जो थी वो आगरा, पानीपत, लाहौर और काबिल में उसने अपनी हुकूमत का आगाज़ किया था और इन इलाकों को फतह किया था। लेकिन वो अपनी जो हुकूमत थी उसको, वो बानी तो था मुगलिया सल्तनत का, लेकिन वो अपनी हुकूमत को वसअत नहीं दे सका था। उस, उस उसको जो मुगलिया सल्तनत थी उसको वसअत दी थी बादशाह अकबर ने, जिस जिसकी वजह से उसको अजीम बादशाह के नाम से जाना जाता है। सो उसने ये जो येलोइश कलर का आपको नजर आ रहा है एरिया नक्शे में, ये अकबर के दौर की हुकूमत थी। अकबर के दौर में जो मुगल मुगलिया सल्तनत की हुकूमत थी ये उसको शो कर रही है और उसने बहुत से इलाके, दिल्ली, आगरा, इसके अलावा बहुत सी रियासतों को फतह करके उसने अपनी सल्तनत को मजीद वसअत दी थी, जिसकी वजह से उसको एक अजीम बादशाह के तौर पे जाना जाता है। सो उसके बारे में आज हमने पढ़ना है कि उसने किस तरह से और कौन कौन से इलाकों को उसने फतह किया था और कौन कौन से अहम इकदामात उसने किए थे जिसकी वजह से हम उसको अजीम बादशाह के तौर पे जानते हैं। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर को अकबर अकबर आजम के तौर पर जाना जाता है। जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर नवंबर 1542 ईस्वी को उमरकोट, जिसको सिंध के नाम से जाना जाता है, वहां पैदा हुआ था। बैराम खान जो था वो इसका अतालीक था, उसको जिसने पाला था वो बैराम खान था और जिसने उसको फौजी क़यादत दी थी और जितनी भी उसको सिखाया था वो बैराम खान था, जिसने अकबर को जितनी भी क़यादत और जितनी भी तालीमात दी थी बैराम खान ने दी थी। चौदह फरवरी पंद्रह सौ छप्पन में उसने तख्त संभाला था और तकरीबन पचास साल उसने हिंदुस्तान पर हुकूमत की थी। एक तवील अरसे तक उसने हुकूमत की थी हिंदुस्तान पे और अपनी सल्तनत को बहुत ज़्यादा वसअत दी थी और बहुत ज़्यादा इलाके जो थे उसने फ़तह किए थे। अकबर एक अजीम फातेह और मुंतज़िम के तौर पे जाना जाता है। अजीम फातेह के उसने बहुत से इलाके फ़तह किए थे और मुंतज़िम उसने अपना जो दौरे हुकूमत का निज़ाम था वो बहुत अच्छा बनाया था, जिसको बाद में अंग्रेज़ों ने भी फॉलो किया था। नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत की दूसरी लड़ाई जो थी वो अकबर और हेमो बकाल के दरमियान हुई थी और उसने हेमो बकाल से दिल्ली और आगरा का इलाका जो था वो छीना था और उस पर कब्जा करके वहां पे भी अपनी हुकूमत का आगाज किया था। पहली लड़ाई जो थी वो बाबर और इब्राहिम लोदी के दरमियान हुई थी जो पानीपत की, और जो दूसरी लड़ाई थी पानीपत की वो अकबर और हेमो बकाल के दरमियान हुई थी। हेमो बकाल जो था वो दिल्ली और आगरा पर काबिज था, सो अकबर ने उससे वो इलाके छीनने के लिए उसके साथ जो जंग लड़ी थी उसको पानीपत के नाम से जाना जाता है। अपने दौरे हुकूमत के अवाइल में अकबर ने दिल्ली, आगरा, अजमेर, ग्वालियर और जौनपुर को फतह किया। 1561 में इसने बाज बहादुर को शिकस्त देकर मालवा पर भी कब्जा कर लिया। इसके बाद रियासत गोंडवाना पर इसने कब्जा किया और उसको भी फतह कर लिया और अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया। अकबर ने कालीनगर, गुजरात, बंगाल, सिंध, बलोचिस्तान और कंधार जैसे कई इलाकों पर कब्जा किया। पंद्रह सौ अठासठ को अकबर ने चित्तौड़ को फतह किया और वहां पर भी कब्जा कर लिया और उसको भी अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया। पंद्रह सौ तिहत्तर में अकबर ने गुजरात को भी फतह कर लिया और गुजरात का इलाका भी जो था वो अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया। जून पंद्रह सौ छिहत्तर को अकबर ने मेवाड़ को फतह करने के लिए अपनी फौज को रवाना किया और वहां पे भी उसको फतह मिली और उसने मेवाड़ का इलाका भी जो था उसको हासिल कर लिया। मेवाड़ का इलाका जो था वो उस वक्त राजपूतों के लिए बहुत अहमियत की हामिल रखता था, सो उसको फतह करना अकबर के लिए बहुत ज़रूरी था, इसलिए अकबर ने उसकी रियासतों को पहले फतह किया जो कि चित्तौड़ थी। चित्तौड़ को फतह करने के बाद उसने मेवाड़ का इलाका भी फतह कर लिया। चूँकि मेवाड़ का इलाका जो था वो मरकज़ी अहमियत रखता था और उसको फतह करने के लिए बहुत ज़रूरी था। जो बाकी दूसरी रियासतें थीं वो उस उसकी अहमियत को बहुत जो थी वो उसकी उन दूसरी रियासतों के लिए मेवाड़ की अहमियत बहुत ज़्यादा थी। सो उसने पहले मेवाड़ के इलाके को फतह किया, बाद में दूसरी रियासतों को फतह किया, तो दूसरी रियासतों ने उसको जो था उसको रिस्पेक्ट दी और उसकी जो उसको फॉलो किया और उसकी उसको फतह दी और अपने इलाके भी जो थे उसको सौंप दिए। अकबर ने 1586 में कश्मीर के हुक्मरान यकूब शाह चक को भी शिकस्त दी, जो आखिरी हुक्मरान था चक खानदान का जिसको जो यूसुफ शाह चक था उसको भी उसने शिकस्त दी थी और कश्मीर के इलाके को भी फतह कर लिया था और कश्मीर का इलाका भी अपनी हुकूमत में शामिल कर लिया था। सो, ये उसकी जो ये येलो कलर का एरिया आपको नज़र आ रहा है नक्शे में, ये उसकी हुकूमत के दौर का जो मुगलिया सल्तनत थी ये वो है जिसमें उस दिखाया गया है कि उसने बहुत से इलाकों को फतह किया। पहले जो बाबर ने सिर्फ आगरा, काबिल और दिल्ली जो इलाका था वहाँ पे हुकूमत की, लेकिन जो अकबर था उसने मज़ीद अपनी सल्तनत को वसअत दी और बहुत से इलाकों को फतह करने के बाद मुगलिया सल्तनत को बहुत वसी कर दिया था। जो इंतज़ामी इकदामात और इस्लाहात की थी उसने, जो अकबर ने जो पॉलिसियाँ बनाई थी उसको कई नस्लों तक ज़िंदा रखा। अकबर ने टैक्स के निज़ाम की असर नौ तजदीद की और टैक्स को इकट्ठा करने के निज़ाम को फ़ौज के निज़ाम से अलहदा कर दिया। पहले टैक्स का और फ़ौज का निज़ाम जो था वो इकट्ठा था, उसने टैक्स टैक्स के निज़ाम को मज़ीद तजदीद दी, उसको मज़ीद जो था वो तब्दील किया और बेहतर किया और टैक्स के निज़ाम को फ़ौज के निज़ाम से अलहदा कर दिया। सूबों को ज़िलों में और इन ज़िलों को मज़ीद छोटी इकाइयों में तकसीम किया। फ़तेहपुर और आगरा नए दारुल हुकूमत के तौर पे उसने मुतारिफ़ करवाए और उनकी बुनियाद रखी दारुल हुकूमत के तौर पे फ़तेहपुर और आगरा की। इसके अलावा उसने बहुत से शोबे बनाए थे और बहुत से शोबों में जो उसने अफसरान मुनक्किद किए थे, वो अफसरान जो थे उनको मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज किया था और वो अपने ओहदे संभालते थे और जिसकी मदद से हुकूमत के जो तमाम अहकामात थे वो अंजाम पाते थे। जो उसने पेशे बनाए थे उसमें वकील सल्तनत था। वकील सल्तनत बादशाह का नाइब था। अकबर ने इस ओहदे पर बैराम खान को फाइज किया और वकील जो था वो सल्तनत की हैसियत, उसकी सल्तनत में जो हैसियत थी वो वज़ीर आज़म की थी। दूसरा जो ओहदा था वो दीवान का था। दीवान महकमा मालियात का सरबरा था। हुकूमत की आमदन और उसके खर्च का हिसाब रखता था। इसके बाद मीर बख्शी था। मीर बख्शी के जो ज़िम्मे था वो फौजी अमूर थे। फौज की तनख्वाहों और खातों को देखना इसकी जिम्मेदारी थी। उसके बाद सदरुल सदूर मजहबी अमूर और खैरात जैसी जिम्मेदारियों को देखता था। खाने सामान खाने सामान जो था वो शाही ख़ानदान के घरेलू शोबा के सरबराह थे। शहनशाह के तमाम ज़ाती जो मुलाजिम थे वो इसकी निगरानी में काम करते थे। इसके अलावा शाही घराने के रोज़मर्रा के अखराजात, खाने पीने और उसके निगरान में खाने सामान की ज़िम्मा थी। उसके बाद जो शोबा था वो काजीउल कज़ात का शोबा था। काजीउल कज़ात का काम जो था वो अदलो इंसाफ का, इंसाफ को बरकरार रखना था। इसके बाद मुहतसिब था, ये ज़ेर इंतज़ामिया के फ़राइज़ सर अंजाम देता था। इसका काम अवाम को अदब आदाब पर फ़ाइज़ रखना, बाज़ार में अशिया की कीमतों में तवाज़न बरकरार रखना था। सो ये जो था ये तवाज़न बरकरार रखता था और एहतसाब का, एहतसाब की ज़िम्मेदारी थी इसकी। इसके अलावा ये अवाम को अदब आदाब पर फ़ाइज़ रख, रखने की ज़िम्मेदारी निभाता था। दरोगा डाक, डाक के शोबे का अफसर आला दरोगा डाक कहलाता था। सल्तनत के खबर रसां और जासूस इसकी, इसके ज़ेरे निगरान थे और जितनी भी जो जासूसी होती थी, इसके अलावा जो खबर रसां जो पैगाम पहुंचाने का काम करते थे वो इसके ज़ेरे निगरान होते थे और ये उसके अंडर जो थे वो काम करते थे। मीर आतिश तोप खाने का निगरान वज़ीर मीर आतिश कहलाता था और जितना भी तोप खाने के जो इकदामात होते थे वो यही अंजाम देता था। उसके बाद दरोगा आता था, पुलिस को दरोगा कहा जाता था। इसमें अमन अमान कायम रखना दरोगा की जिम्मेदारी थी। उसके बाद ब्योतत आता था, मरने वाले की जायदाद का अंदराज करना जो था वो ब्योतत के हवाले था। सो ये उस वक्त का इंतज़ामी ढांचा था जिसको अकबर ने बनाया था, जिसमें सबसे पहले अकबर बादशाह और उसका वकील आता था जो कि वज़ीर आज़म की हैसियत रखता था। उसके बाद वज़ीर, सदर और मीर बख्शी आते थे और उसके बाद जो निचले ओहदे थे वो आते, जिसमें मुख्तसब, काजी, मीर आवी, दीवान आता था, वाक़या नवीस, दरोगा आता था। इसके अलावा वो जो खान खाने सामान था, दीवान आते थे, मुस्तफ़ा, मीर हबर, मीर बख्शी आता था और मीर आतिश आता था। जितने भी उसने शोबे बनाए थे वो सदर, वज़ीर और मीर बख्शी के नीचे आते थे। सूबाई निज़ाम उसने किस तरह का बनाया था? सबसे पहले जो उसने अपने सूबे बनाए थे उसमें जो बड़ा ओहदा होता था वो सूबेदार का होता था। सूबा जो, सूबे का जो सरबरा होता था वो सूबेदार कहलाता था। उसके बाद दीवान आता था। सूबेदार के बाद सूबे का दूसरा अहम ओहदा दीवान का था। दीवान को मरकज़ की तरफ से मुकर्रर किया जाता था और इसका काम मरकज़ को सूबेदारी, सूबेदार की कारकर्दगी से बाखबर करना होता था। उसके बाद सदर आता था। सदर जो था वो महकमा औकाफ हेरात का अफसर आला जो था वो सदर कहलाता था, जिसे सदरुल सदूर जो था वो मुकर्रर करता था।
इसके बाद बख्शी आता था, सूबाई फौज के जितने भी अहकामात थे वो बख्श, ये जो बख्शी था वो करता था और इसको मीर बख्शी मुनक्किद करता था। कोतवाल आता था, उसके बाद शहर की जो पुलिस का अफसर होता था वो कोतवाल कहलाता था। बाज़ औक़ात अदालती जो फ़राइज़ थे, जो अदल इंसाफ का निज़ाम था वो भी कोतवाल चलाता था। उसके बाद आमिल आता था जो माल ऑफिसर कहलाता था और जितना भी माली अखराजात और जितने भी मालियात से रिलेटेड काम थे वो ये अंजाम देता था। वकाया नवीस आता था। वकाया नवीस का काम भी बादशाह को सूबे के हालात से बाखबर रखना था। इसके अलावा तमाम रिकॉर्ड को महफूज रखना वकाया नवीस की जिम्मेदारी थी। फौजदार आता था, सरकार का सबसे आला अफसर फौजदार था। फौजदार को भी बादशाह मुकर्रर करता था। मज़ीद बरा फौज का कमांडर भी फौजदार को ही रखा जाता था। ये सूबाई इंतज़ामिया है जिसमें सबसे पहले वज़ीर और मरकज़ी सदर आता था और सदर से के नीचे जो मुख्तलिफ कोतवाल, दीवान और सूबेदार थे वो आते थे। इसके अलावा मरकज़ी मीर बख्शी था जो कि बख्शी और मीर बहर जैसे जो मुख्तलिफ अहदेदार थे वो इसके ज़ेर निगरान थे। उसके बाद सरकारी इंतज़ामिया थी। सरकारी इंतज़ामिया में भी जो मेन था वो सदर था। सदर के अंडर जो था वो काजी होता था और वज़ीर था। वज़ीर के अंडर फौजवार, कोतवाल और वाक़या नवीस था। उसके बाद परगना की इंतज़ामिया थी जिसमें वज़ीर, उसके बाद जो आमिल था वो आता था और उसके अंडर जो थे वो अमीन, ख़जानादार वगैरह आते थे। फिर गांव की इंतज़ामिया होती थी जिसमें शिकदार और पटवारी, चौकदरी, चौकीदार और जो आम आवाम थी वो आती थी। सो इस तरह से अकबर ने मुख्तलिफ जो इंतज़ामिया के ढांचे बनाए थे जिसमें पहले मरकज़ की इंतज़ामिया थी, उसके बाद सूबों की इंतज़ामिया और उसके बाद जो उसने मुख्तलिफ इकाइयाँ बनाई थी उनकी इंतज़ामिया थी और उनमें उसने मुख्तलिफ शोबेदार बनाए थे, मुख्तलिफ अहदेदार बनाए थे जो अपने काम को अंजाम देते थे। मनसबदारी का निज़ाम। अकबर ने पंद्रह सौ बहत्तर में जागीरदारी के निज़ाम को ख़त्म करके मनसबदारी का निज़ाम जो था उसको राइज किया था। मनसबदारी का निज़ाम जो था वो मनसब एक अरबी लफ्ज़ है और इसका मतलब जो है वो ओहदा या दफ्तरी मुकाम है। यानी कि जैसे आज के दौर में गवर्नमेंट जो अफसरान होते हैं उनके बेसिक स्केल्स होते हैं और उन बेसिक स्केल्स के अकॉर्डिंग ही उनके ओहदे को देखा जाता है, उनकी डेजिग्नेशन को देखा जाता है और उनको जो तनख्वाह और जो अलाउंसेस मिलते हैं वो उसी स्केल के अकॉर्डिंग मिलते हैं। सो अकबर ने भी मनसबदारी का निज़ाम जो था उसको राइज किया था और मनसबदारी से जो है वो किसी भी जो अफसर होता था उसके ओहदे का पता चलता था और उसके मनसब का पता चलता था, यानी कि उसके दर्जे का पता चलता था। उसने टोटल जो थे वो तैतीस दर्जे बनाए थे और हर दर्जे पे जो था वो किसी भी जो अफसर थे उस वक्त के उनके जो आ, उनकी तनख्वाहें जो थी वो उनके दर्जे के अकॉर्डिंग थी। ये शोबा फौजी और अवामी दोनों शोबों से मुतल्लिक था। मनसबदारी निज़ाम में दोहरे ओहदे की नुमाइंदगी की जाती थी, मतलब कि फौजी भी और फौजदारी का जो निज़ाम चलाते थे वो भी, और जो अवामी जो निज़ाम थे वो भी। एक शख्स जो था वो किसी भी जिस दर्जे पे फायज होता था वो ये दोहरे ओहदे को अंजाम देता था और दोहरे ओहदे की जिम्मेदारी जो थी वो निभाता था। किसी भी मनसबदार के ओहदे का अंदाज़ा उसके मनसब से लगाया जाता था। मज़ीद बरा मनसबदारों को तैंतीस दर्जों में तकसीम किया गया था और हर मनसबदार को उसके ओहदे और जिम्मेदारी के अकॉर्डिंग जो थी वो सैलरी मिलती थी। हर मनसबदार के लिए लाजिम लाजिम था कि वो मुकर्रर तादाद में सिपाही शहसवार और जो जंगी जो आलात होते थे उनको रखे, और जब भी बादशाह को इनकी हेल्प की ज़रूरत होती थी तो वो आगे आगे होते थे और अपनी फौजदारी का जो अहकामात थे, जो काम थे, उनको अंजाम देते थे। ये मनसबदारी निज़ाम को शो किया गया है इसमें। इसके बाद जो मजहबी हिकमत अमली थी वो क्या थी कि उस वक्त जो अकबर ने मजहबी रवादारी को उसने राइज किया था और मजहबी रवादारी की पॉलिसी उसने बनाई थी। इसके अलावा उसने हिंदुओं को जजिया देने से भी आज़ाद कर दिया था और उसने दीन इलाही की बुनियाद रखी थी। और दीन इलाही में जो दीन इलाही की जो बुनियाद थी वो क्या थी कि जो मुख्तलिफ मज़ाहिब थे उस वक्त के, मुसलमान, हिंदू, सिख और मसीही मज़हब, उसने उनके अकायद का मजमुआ बना दिया था और मजमुआ की जो उसने नाम दिया था वो दीन इलाही का नाम दिया था। सो ये जो थी उस वक्त की उसने मजहबी पॉलिसी बनाई थी जिसमें तमाम मज़ाहिब के अकीदों को उसने इकट्ठा कर दिया था। राजपूतों के साथ हिकमत अमली। अकबर बादशाह जो था वो राजपूतों के साथ बहुत हिकमत अमली के साथ रहता था। राजपूतों को उसने अपने दौर में आला ओहदों पर भी फाइज किया था और राजपूतों के साथ रिश्ते नाते भी कायम करने की इजाज़त दी थी। राजा बहारी मिल की बेटी जोधाबाई के साथ उसने शादी की थी और उन जो राजपूत थे उनको आला ओहदों पर भी फाइज किया था। इस रवैये ने मुगलों को फ़ायदा पहुंचाया और राजपूत मुगलों के सबसे अहम साथी बन गए। राजपूतों ने मुगलिया सल्तनत के लिए काबिल कदर खिदमात पेश की और सल्तनत के लिए अपना खून बहाया। सो प्यारे बच्चों, आपने मुख्तसर जो सवालात हैं उनके जवाब लिखने हैं, ये आपका होमवर्क है। जो कुछ हमने अकबर के मुख्तलिफ इकदामात पढ़े, किस तरह उसका जो निज़ाम था हुकूमत का वो बहुत आला था और उस निज़ाम को जो अंग्रेज़ थे उन्होंने भी उस निज़ाम को फॉलो किया था और जो भी उसने शोबे बनाए थे, मुख्तलिफ जो अहदेदार बनाए थे, जो मनसबदारी का उसने निज़ाम बनाया था, उसको बाद में भी फॉलो किया गया। सो उसके बारे में सवालात हैं। शाही सल्तनत की तौसीह में अकबर के फ़तह करदा इलाकों के नाम लिखने हैं आपने और काजी उल कुज़ात और मीर बख्शी के ज़िम्मे लगाए जाने वाले काम बयान करने हैं।
इसके बाद तफसीली सवाल हैं, जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर को अकबर आज़म क्यों कहा जाता है? उसकी आपने जो उसने अपनी सल्तनत को वसअत देने के लिए जो अहम इकदामात किए और जो उसने अपने हुकूमत के निज़ाम को चलाने के लिए अहम इकदामात किए, उसके बारे में आपने लिखना है। मुगलिया सल्तनत की बुनियादों को मजबूत बनाने में इसका क्या अहम किरदार था उसको बयान करना है। अकबर के इंतज़ामी इकदामात और मनसबदारी निज़ाम को तफसील से बयान करना है। सो ये आपका होमवर्क है, इसका, इसके जवाब आपने अपनी नोटबुक में लिखने हैं। उम्मीद करती हूँ आपको आज का सबक बहुत अच्छे से समझ आया होगा। मिलते हैं आप अगले सबक में, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।